हलो एव्रिवान एंड विलकम बाग तो मैं चैनल रूप्स लाइफ तो आज की हमारी जो वीडियो है यह है आईक्या की शॉपिंग हॉन्ट वीडियो तो आज मैं आपको आईक्या के कुछ प्रोड़क्स दिखाऊंगी जो मैं डिसंटली लेके आई हैं अगर आपको इन में स चैनल करते हैं आईक्या के हर प्रोड़क्ट के ऊपर एक यूनीक नमबर को दिया गया होता है लेकिन हां आईक्या को सेलेक्टिव जगापर ही दिलिवरी जो है वो करता है अगर आपके एरिये में जो है दिलिवरी नहीं दे रहा है आई किया तो डुन्ट वारी आप इन प 30 clips है जिसमें हमारे पास जो है ये 10 बड़े clips दिये गए है और ये 20 जो है ये छोटे clips दिये गए है राइट आ जो unique code में आपको बता रहे थी वो ये वाला है देखे इस सबसे हाथ product के ऊपर में रहेगा तो इससे आप search bar में डाल के search कर सकते हो तो ये जो clips है ना ये बहुत ही अच्छे हैं जैसे कि हमें कोई भी बाग जो है seal करके रखना है हमारा कोई snacks के निकनक्स के items होते हैं हम लोगों open करके chips हो गया बिस्कीट होगे open करने के बाद अगर हमें कोई सी jar में उसे नहीं डाला है उसी packet को जो हम seal बंद करके रखना चाते है तो उसके लिए ये जो है ये बहुत काम में आता है हाजी तो next जो हमारी item है वो है ये tea towels तो ये है set of four में Ikea में बहुत अच्छे tea towels मिलते हैं मेरे पास और भी बहुत सारे हैं लेकिन इस बार जो मुझे थोड़ा color add करना था तो मैं ये जो green वाला लेके आई हूँ और इसका जो size है वो भी काफी अच चाहिए like orange color में भी available थे आप चाहो तो वो भी देख सकते हो तो यहाँ पर मैं आपको इसका जो code है वो दिखा देती हूँ राइट और इसका जो price है यह है 199 रुपीज वो set of four next हुमारी item है वो है knives का set तो यह तीन का set है जो कि yellow, green and white और इसके जो blades है वो तीनों different है और यह stainless steel के बने हुए है बाकि इसका जो है यह तो body बाकि plastic की है और इसका जो price है ना वो थोड़ा economical range का मुझे सही लगा विथी Ikea में जो knives है उसकी बहुत सारी राइटिया में मिलती है लेकिन थोड़े से प्राइजी लगते है मुझे लेकिन यह जो है यह 299 for three next हमारी item है वो है यह tub जी हाँ यह tub है यह foldable tub है तो आप इसे use करने के बाद जो है ना थोटी सी जगा में कहीं पर भी रख सकते हो आप चाहो तो इसे laundry के लिए जैसे अगर आपको थोड़ी सी छोटे-छोटे कपड़े जैसे हम धोते हैं जगड के हाथ से दोने पड़ते हैं तो उसके लिए यूज कर सकते हैं इसे यह lines देख रहे हो यह specially उसी के नेक्स्ट हमारी आइटम है वो है यह organizer यह pot and pan organizer है और यह बना हुआ है stainless steel का तो इसे जो है थोड़ी सी assembly की ज़र पड़ती है तो इसे खोलने के बाद हमें कुछ इस तरह से इसे फिक्स करना होता है इसके साथ हमें पूरे जो प्रॉडक्स है वो मिल जाते हैं बहार से कुछ पूरा सब इसके अंदर ही तहता है राइश हाँ इसकी जो बेस्ट चीज है वो यह है कि यह बहुत ही फ्लाक्सिबल है अगर आप अपने ड्रॉर के साइस होता न कई बर कि हमें अपने ड्रॉर के साइस के कॉर्डिंग जो है वह organizer नहीं मिल रहा है तो आप यह वाला यह बाकि हमारे जो पॉट्स होते हैं यह पांस होते हैं उनकी जो साइजे के यह हम इसे है अंके सट कर सकते हैं तो इसका जो प्राइस है वहő है पाई गाई 99 रूपीर profits नेक्स जो हमारी आइटम है वो है ये ब्रश तो ये ब्रश कुछ इस तरह से है यहाँ पर इसके जो ग्रीन कलर का ये जो है ब्रश वाली साइड है और दूसरी तरफ इस तरह से लाइन्स बनी हुई है आप देख सकते हो तो जो हमारे ज्यादा हाड स्टेंस होते हैं उन्हें क कर सकते हो मैं इसे लेकर आई हूं अपनी एक चाल का सीख चैह उसी क्लीन करने के लिए क्योंकि मुझे ये बहुत ही हाडी लगा इसे पकड़ के क्लीन करना बहुत ही एजी हो जाता है नौर्मली जहां में स्कॉर्श प्रेंट और से क्लीन करते हूं तो उसमें पूरे मेरे आइटम है वो भी ब्रशीज है तो यह है सेट आफ टू का और यह जो है ब्रशीज यह शू क्लीनिंग ब्रशीज है और यह इस तरह से जो है इंटाक हो जाते हैं दोनों साथ में तो इसका यह बहुत अची चीज़े की गुम नहीं होता है तो यह जो हमारा येलो वाला छोटा ब्रश है यह हमारा हाट ब्रश है और यह जो दूसरा वाला ग्रे कलर का हमारा प्रश है यह थोड़ा सॉफ्ट ब्रश है तो हमारे जो शूज है कई बार जैसा होता है बहुत कम जगा में हमें कोई एरिया क्लीन करना होता है तो उस हिसाब से यह जो है ब्रशी बिल्कुल प बाउस होते हैं कुछ उस तरह से है और इसका जो प्राइस है वह है 99 रूपीज निक्स्ट जो हमारी आइटम है वह हमारे स्पून्स और यह कॉफी स्पून्स है यह बने हुए है स्टेनलेस टील के और इसे डिश्वाशर में भी हम यूज कर सकते हैं डिश्वाशर सेफ है यह और इसका जो प्राइस है वह हमें मिला है 349 फॉर पांक ओच तो नेक्स्ट जो हमारी आइटम है वह मेर इस बार की जो शॉपिंग की सबसे फेवरिट वारी आइटम है और वह है यह मग यह रियली बहुत ही ब्यूटिफुल है इसकी आप डिटेइलिंग देखोगे तो यह बहुत ही अच्छा है मैंने लिया है ब्लू कलर में आपको इसमें पिंक और ग्रे तो आप इसे जो है एक्ष्ट पार्ट यह है कि डिश्वाशर और माइक्रोवेल सेफ है तो इसके साथ मैंने एक मग जो है वो और ले लिया है कॉप और यह वाला जो है यह हमारा ब्लाक करका है और इसके शेप में है यह थोड़ा सा हमारे जो रेगुलर कप साते हैं कॉपी यह उस साइस का है और इसे भी ग्राब करना बहुत इजी है और यह भी हमारा डिश्वाशर और माइक्रोवेल सेफ है और इसका जो प्राइज है वो है 179 रुपेश तो नेक्स हमारी आइटम है वो है यह लेडी सुजन और यह वुड कलर में है और यह काफी बड़ा है तो मुझे जो है हमारा स्पून स्टैन रखने के लिए एक बड़ा चाहिए था लेडी सुजन तो इसलिए मैंने इसे जो है वो लिया है और इसका जो प्राइज है वो है 649 रुपेश नेक्स हमारी आइटम है वो है यह प्लेस मैट तो यह वाइट कलर का प्लेस मैट है जिसके जो है कलर हमारे इंटीर के साथ मैच नहीं कर रहा है तो इसे कवर करने के लिए मैंने यह जो प्लेस मैट है यह खरीदा है तो देखें सारी चीज़े कितनी अच्छे से जो है इसके उपर अरेंज हो गई है हाजी तो मैं अपनी किचन को देने वाली हूँ मेकोवर तो आने वाली वीडियो ज़रूर देखेगा मिस्क मत कीजेगा तो इसलिए मैंने आईकिया से कुछ जास परचेस किये हैं तो यह है उन्में से एक तो यह है आईकिया का 365 सेरीज का जार जो की बना हुआ हुआ है एक इसका जो प्राइस है वो है 2.99 रूपीस और यह 1.3 लीटर कपैसिटी के साथ हमें मिलता है तो नेक्स वाला जो जार है वो भी सिमिलर ही है 365 सीरीज का बस इसकी जो कपैसिटी है वो जादा है यह है 2.3 लीटर का नेक्स जो हमारा जार है यह एक ग्लास का जार है तो यह जा सक्झाइस सब्सक्राइब नहीं को सब्सक्राइब मिनेरा तो यह बहुत ही अच्छा प्रड़क्ट एक प्रौडप्त harvest में 249 रूपीजी तो थे हमारा जार है वो भी हमारा ग्लास का ही जार है यह 1.9 लीटर की कपैसिटी के साथ आता है और यह हमें मिला है 3.99 रुपीज में और इसके जो लिड है कुछ इस तरह से उपन होते है नेक्स हमारी आइटम है वो है एक बहुत बड़ा सा जार और यह हमें काफी अच्छी कपैसिटी के साथ मि जो लिड मिलती है यह पार्शली ओपन होती है कुछ इस तरह से और इसके साथ हमें नीचे मिल जाते हैं वीज तो अगर आप किसी ऐसी जगह पर रखना साथ है जहां पर आप इसे एजी ली मूव कर सके तो उसके लिए बहुत बढ़िया है तो इसकी डिटेल यहां पर आप और इसके अंदर हमें 50 जो है पीसिस मिल जाते हैं लेवस के और इसका बेस पार्ट यह है कि इससे पील आफ करना तो बहुत इजी है लेकिन फिर भी ना यह डिश्वाशर इसका जो प्राइस है वो है 149 रुपीज हाजी तो अभी तक मैंने आपको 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 आई किसे दिखाई है तो अब थोड़े से हट के प्रोड़क्स दिखाते हैं तो उसमें है सबसे पहले यह बाग यह काफी अच्छा बड़ा बाग है डिटेल्स आप देख सकते हो तो यह शू बाग है बेसिकली आप चाहो तो इसके अंदर कुछ और आइटम भी रख सकते हो यह मशी अधिन वाश है 100% पॉलिस्टर का है मैंने यह लिया है रेंगोट डालने के लिए बच्चों के लिए मैंने रिसंटी रेंगोट खरी देते उनके साथ कवर में थे तो उसके लिए मैंने लिया और यह बिल्कुल परफेक्ट आया है और इसका प्राइज है 99 रुपीज है तो इसके अंदर जो है और भी चार कलर्स अवेलेबल है आप अपना पसंद से कोई भी कलर्स चूज कर सकते हो तो यह है जी 100% कॉटन का और यह मशीन वाश है और सेकिंड वाला जो हुमने डोल मैक लिया है तो यह है जी यह बहुत अच्छा लगा मुझे इसकी जो सेम है 40 by 60 और इसका जो प्राइस है वो है 299 रुपीज हाँ जी तो आज ही हमारी लास्ट आइटम आइक्या में जो है सेल्स बहुत अच्छी मिलती है अगर आपको किसी को सेल्स देखना है तो आप एक बार आइक्या में जरूर चेक कर लीजेगा तो इस बार मैंने भी वहा प्राइट है वो रख सकते हैं ठीक है जी तो मैंने वाइट कलर में यह लिया है लेकिन इसकी एक चीज़ ना जो है मुझे थोड़ी सी और जीब लगती है यह बूरी लगती है बोलो कि इसके साथ नहीं ब्राकेट नहीं लेता है तो ब्राकेट जो है हमें अलग लेने तो यह 50 रूपीज है तो यह 100 रूपीज के हो गए और यह होगी हमारी 199 की तो अगर मैं यह सेट पूरा देखू तो यह 299 रूपीज में है ओके जी तो यह थी हमारी आज की वीडियो आई होप की आई किया के सारे प्रोडक्स आपको अच्छे लगे होंगे तो बहुत ही जल मैं अपनी कीचेन में यह सारे प्रोडक्स यूज करूंगी और आपको दिखाऊंगी कहां कहां रखे है तो stay tuned और हमारी आने वाली वीडियो ज़रूर देखेगा तो यह थी हमारी आज की वीडियो वीडियो अच्छी लगी तो इसे like and share करना मत भूलिएगा और हमारे चानल को subscribe दूर कर दीजेगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन बाबाई